हमारे पीछे जो ये लोग दिख रहे हैं, इन लोगों को आज राम के नाम पर वोट देना महंगा पड़ चुका है। आप तो भ्रष्टाचार बहुत सारे जगहों पे देखे होंगे, चाहे वो नाला हो गया, चाहे वो रोड हो गया, चाहे वो ओवरब्रिज हो गया या बड़ा बड़ा सड़क निर्माण हो गया। आप सभी ठेकेदार का भ्रष्टाचार का वीडियो कहीं ना कहीं आप सोशल मीडिया पे जरूर देखे होंगे। लेकिन आज हम आपको जो भ्रष्टाचार दिखा रहे हैं वो मंदिर को लेकर भ्रष्टाचार है, और भ्रष्टाचार किस प्रकार किया गया है सभी वीडियो के माध्यम से हम आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। हमारे पीछे का जो लोग हैं वो सोझी घाटी के लोग हैं, और सोझी घाटी के लोग एक ठेकेदार से परेशान हो चुके हैं, क्योंकि यह आ, हमारे पीछे जो आपको चबूतरा दिख रहा है साढ़े तीन लाख रुपए में बनाया गया है, और चबूतरा का निर्माण किया गया है महज तीस फीट लंबा और चार फीट ऊंचा, और तीन साइड का जो दीवार है वो ग्रामीणों के द्वारा चंदा के रुपए से बनाया गया है। क्या चाची बात सही है?
हाँ एकदम सही बात है।
अच्छा, यहाँ ये जो चबूतरा का निर्माण करवाया गया है ये कितना दिन पहले हुआ है?
हाँ। पंद्रह साल पहिले।
ना ना, ये चबूतरा का निर्माण जो अभी करवाया गया है, ये जो टाइल्स वाइल्स लगवाया गया है पंद्रह बीस दिन पहले।
हाँ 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 हाँ।
आप लोग इस चबूतरा के निर्माण से खुश हैं?
ना कोई नहीं खेना।
खुश नहीं हैं? और जो आपको दिख रहा है यहाँ पे आप लोग देखिएगा तो कुल प्राप्त राशि है तीन लाख उनचास हजार रुपए, और ये उद्घाटनकर्ता के रूप में है श्री राम सिंह जी, जो कि हमारे Bagaha विधानसभा के विधायक हैं, और उनके फंड से यह चबूतरा का निर्माण किया गया है। चबूतरा का क्या कंडीशन है आइए हम आप सभी को दिखाते हैं। और ये माता का स्थान है, यहाँ पे बोला जाता है कि कई सालों से यहाँ पे दशहरा में मेला भी लगाया जाता है और धूमधाम से यहाँ पे अष्टजाम भी होता है। आइए यहाँ पे ये देखिए, भ्रष्टाचार का पहला शिकार तो ये हुआ है कि यहाँ पे टाइल्स फूट गया है, ये देखिए। और यहाँ के लोग बता रहे हैं कि ये टाइल्स किस, आ, किसी भारी चीज़ के गिरने से नहीं फूटा है। ये पीछे ऊपर जो आपको दिखेगा तो बेल का गाछ है, और बेल का फल कितना मजबूत है और कितना मजबूत यह कार्य हुआ है, आप सभी इस, इस दशा को देखकर तय कर सकते हैं कि एक बेल का फल गिरा और ये टाइल्स चकनाचूर हो चुका है। और इधर आइए, सत्रह किस्म का टाइल्स इस पे, इस पे लगाया गया है, ये सबसे बड़ी मुद्दा है। ये देखिए, ये एक यहाँ पे दूसरा टाइल्स है और ये भी टाइल्स फूट चुका है, और यहाँ पे भी दूसरा टाइल्स है, इधर भी दूसरा दूसरा टाइल्स है, और फिनिशिंग का कार्य इसी तरह छोड़ दिया गया है। जो होलपोटी लगाया गया है वो इसी तरह छोड़ छोड़ दिया गया है, इसका भी कोई फिनिशिंग नहीं किया गया है। और जो भी छड़ है, और ग्रामीणों का कहना है कि यही यही जो दीवार जा रहा है तीस फीट का, यही तीस फीट का दीवार है जो कि ठेकेदार साहब ने करवाया है, और बाकी तीन साइड का दीवार ग्रामीणों के द्वारा चंदा के रुपये से किया गया है। क्या चाहिए बात सही है?
जी।
कितना दिन पहले हुआ है निर्माण?
ये ये जो है कि हम लोग कराए हैं आज पंद्रह बार पंद्रह साल पहले से हम लोग इसको बनवा कर पूजा कर रहे हैं।
कौन सी के पैसे से बनवाए थे?
चंदा मिलाकर हम लोग पूरे गांव का जो है कि चंदा मिलाकर हम लोग किए इसको बनवाए हैं।
विधायक जी के फंड से कब बना है?
विधायक जी के फंड से बना है ये जो है कि आज एक दो महीना से काम हो रहा था तीन महीना से।
हम्म, कितना दिन पहले फाइनल मिला है आपको?
ये फाइनली बीस पच्चीस दिन हुआ इसको फाइनल किए हुए।
बीस पच्चीस दिन में टाइल्स भी फूट गया।
बीस पच्चीस दिन में टाइल्स कितने इसमें फूट गया और धप धप कर रहा है सब।
मतलब नीचे माल नहीं लगाया गया बढ़िया से।
नीचे माल बराबर नहीं बैठा है और बालू लगा गया है ये मिट्टी वाला कंगला से निकाल कर।
हम्म। हम्म।
सोन सेन की एक बालू इसमें नहीं लगा है।
और इसमें भी टाइल्स नहीं लगा है?
नहीं, इस पर भी टाइल्स नहीं लगा है।
हम्म।
और ये
हाँ।
इसमें बीम इसमें देखिए ये बीम है ये खाली सेंड है लगता है कुछ नहीं इसमें।
क्या हुआ बताइए, क्या दिखा रहे हैं बताइए। हाँ। हम्म।
क्या है?
मतलब मसाला नहीं है इसमें।
कुछ नहीं कुछ मसाला नहीं है।
हाँ। मतलब देखिए ग्रामीण किस प्रकार के आक्रोश दिखा रहा है और किस प्रकार गुस्साए हैं।
तीन लाख उनचास हज़ार में केवल तीन लाख उनचास हज़ार में केवल तीस बाई चार का खाली एक वाल उठा है।
फ़िलहाल हम्म। बस।
इसका टोटल ध्वस्तीकरण करके इसको बनवाना था उसमें कुछ नहीं हुआ है।
अच्छा कितना अच्छा आपके हिसाब से कितना रुपया लगा होगा ये पूरा चबूतरा का निर्माण?
ज़्यादा से ज़्यादा इसमें पचास पचपन हज़ार रुपया लगा होगा बस।
बस। और तीन लाख उनचास हज़ार दिख रहा है बताइए।
तीन लाख उनचास हज़ार का ही टेंडर हुआ है।
हम्म।
टेंडर में ध्वस्तीकरण करके इसको पूरे बनवाना था।
कहीं ना कहीं बहुत बड़ी भ्रष्ट भ्रष्टाचार।
बहुत बड़ी भ्रष्टाचार हुआ है।
आप लोग जब बना था तो विरोध नहीं किए थे इसका?
विरोध क्या करेंगे? ये तो रात रात के आके बारह बजे रात में सब लोग सो रहा है उस समय टाइल्स लगवा रहा है उस समय बनवा रहा है।
बारह बजे रात में काम हो रहा था।
बारह बजे रात में दिन का काम होगा तब ना कोई आएगा देखेगा तो कोई रोकेगा।
हम्म। बारह बजे रात में भी काम हुआ था?
काम हुआ था, हम हम इसको रोक रहे थे, उजरवा दिए ऊपर के टाइल्स तो हमसे लहेड़ कर लिया, कहता है कि तुम हमारा इकतालीस हज़ार रुपया घाटा लगा दिया है।
हम्म।
तब हम गांव के लोग के जुटाए थे यहाँ पर।
हम्म।
हाँ और जो है कि मिस्त्री जोड़ाई करने वाला से टाइल्स बैठा रहा था, जो है कि इतना कोई ऊंचा कोई नीचा, टाइल्स एक बराबर नहीं था।
हम्म। अच्छा दशहरा में यहाँ पे मेला भी लगता है।
यहाँ पर आज पंद्रह बरस पहले से मेला लगता है यहाँ पर।
अच्छा इस कंडीशन में कैसे मेला लगेगा? जो कि निर्माण हुआ है आप देख रहे हैं जगह जगह टाइल्स फूट चुका है तो इस प्रकार के मेला किसे लगेगा?
तो क्या करेंगे, मजबूरी है, पूजा तो करना ही है।
हम्म।
यहाँ पर तो सब बना बना गया है, पंडाल माइक सब बना गया है, हर साल पहले से बांध दिया जाता है।
हम्म। अच्छा कहीं ना कहीं यहाँ के लोग जो है विधायक जी से नाराज़ है।
एकदम नाराज है, कभी भी विधायक जी आकर इसको जो है कि देखे नहीं है।
हम्म। हम्म। अच्छा भैया मंदिर में भ्रष्टाचार करना सही है?
नहीं बहुत बड़ा गलत है।
रोड में तो भ्रष्टाचार आप देखिए रहे होंगे नाली में भ्रष्टाचार देखिए रहे होंगे लेकिन मंदिर में हम पहली बार भ्रष्टाचार देखे हैं और वो भी तीन लाख रुपए का भ्रष्टाचार जिस तरह ग्रामीणों का कहना है कि महज पचास से पचपन हज़ार में ये चबूतरा का निर्माण हो गया होगा।
जी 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 ये तो ये आम बात है। पहली बार जी पहली बार। जी जी जी। जी।
और टाइल्स भी लगा है तो वो बढ़िया ग्रेड का नहीं लगा है आपको दिख ही रहा है कि लोकल चार नंबर का टाइल्स भी लगा है।
जी।